आज लेके आ रखा मैं एग बिरयानी, बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनने वाली है दोस्तों एग बिरयानी। अगर घर में एकदम से गेस्ट आ जाए और कुछ चटपटा और टेस्टी बनाने का मन हो तो फटाफट बनाएँ एग बिरयानी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी शोभा रावत और आपका मेरे चैनल khushmizaaj zindagi में एक बार फिर से स्वागत है। अब देरी ना करते हुए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं एग बिरयानी। एग बिरयानी को मैं कूकर में बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने कुकर चढ़ा लिया है, इसे थोड़ा सा गर्म होने देती हूँ और फिर डालूंगी इसमें चार बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल। अगर मस्टर्ड ऑयल नहीं है तो आप यहाँ पे रिफाइंडली ऑयल भी डाल सकते हैं। ऑयल गर्म हो गया है तो मैं इसमें डाल देती हूँ एक medium साइज़ का प्याज। ये मैंने लंबे लंबे स्लाइस में कट करा है। प्याज को अच्छे से ऑयल के साथ मिक्स कर लेती हूँ और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक ही हमें भूनना है। गैस को मैंने medium हाई फ्लेम पे रख लिया है। medium हाई फ्लेम पे ही मैं प्याज को भूनूंगी। तो हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इन प्याज को निकाल लेती हूँ। तो इसके ऊपर से हमें टमाटर वगैरह नहीं डालना है, हमें ये प्याज पहले अलग निकालने हैं। तो सारे प्याज को मैं निकाल लेती हूँ। अब इसी ऑयल में अंडे को फ्राई कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आप ज़्यादा जनों के लिए बना रहे हैं तो आप ज़्यादा अंडे भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे चार जनों का बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पे चार अंडे लिए हैं। एग में अच्छा कलर आए तो इसके लिए डालूंगी मैं इसमें एक चौथाई कश्मीरी लाल मिर्च या देगी लाल मिर्च और साथ ही डालूंगी एक चौथाई हल्दी पाउडर। इससे एग में बहुत ही अच्छा फ्लेवर और बहुत ही अच्छा कलर आता है। अब सारे अंडे को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं ताकि इनमें अच्छा सा कलर आ जाए। अंडे फ्राई करके बिल्कुल रेडी हैं तो इन्हें कड़छी की मदद से निकाल लेती हूँ। तो सारे अंडे बिल्कुल रेडी हैं। इसी ऑयल में डाल लेते हैं खड़े मसाले। मैंने यहाँ पे दो तीन लौंग लिया है, दो तीन काले मिर्च और आधा चम्मच लिया है जीरा। आप यहाँ पे और भी खड़े मसाले डाल सकते हैं। अब इसमें डाल लेती हूँ दो तीन कटी हरी मिर्च। इसके साथ ही डाल लेते हैं एक medium साइज़ का कटा हुआ प्याज। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। प्याज अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें डाल लेते हैं एक medium साइज़ का कटा हुआ टमाटर। ये मैंने रफली चॉप करा है। अब टमाटर जल्दी से पक जाए तो इसमें डाल लेते हैं नमक। नमक डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब चलते हैं चावल के प्रोसेस पर। अब जल्दी से चावल भिगो लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, इसमें डाल देती हूँ 2 कप चावल। तो यहाँ पे मैं नाप के डाल रही हूँ, पूरे 2 कप चावल लूँगी। अगर चार जनों के लिए बना रहे हैं तो 2 कप चावल इनफ है। अब चावल को 2-3 पानी से अच्छे से धो लेती हूँ।
चावल धो के बिल्कुल रेडी है। अब इसमें डाल लेते हैं दो गिलास पानी। पानी डालने के बाद इसे 10 से 15 मिनट भिगोने रख देते हैं। 10 से 15 मिनट ही भिगोने हैं, इससे ज़्यादा हमें चावल नहीं भिगोने हैं, नहीं तो चावल टूटने लग जाएंगे। दोस्तों, यहाँ पे मैंने टमाटर की प्यूरी नहीं बनाई। बिरयानी में टमाटर ऐसे ही अच्छा लगता है, तो मैं क्या करूँगी, करछी की मदद से इसे मैश कर लूँगी ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें डाल लेते हैं मसाले। मसालों में मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच देगी मिर्च या कश्मीरी लाल मिर्च, अगर नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही डाल दूँगी एक चौथाई हल्दी पाउडर। इसके साथ ही डाल लेते हैं दो चम्मच बिरयानी मसाला। दोस्तों, ये बिरयानी मसाला मैंने घर पे बनाया है। अगर बिरयानी मसाले की रेसिपी चाहिए तो मैं इसे भी जल्दी लेके आऊँगी। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये थोड़ा सा सूखा हो गया है तो इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा पानी। पानी डालने से एक तो हमारे मसाले अच्छे से पक जाते हैं और दूसरे में हमारे मसाले जलते नहीं हैं। अब इसे दो से तीन मिनट मसालों को अच्छे से पकने देती हूँ। दो से तीन मिनट हो गए तो ढक्कन उठा के देख लेते हैं। मसालों ने ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर लिया है। इसका मतलब ये होता है कि मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा पुदीने के पत्ते। पुदीने के पत्ते से बिरयानी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। यहाँ पे अगर धनिया पत्ते हैं तो धनिया पत्ते भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही डाल लेती हूँ चार बड़े चम्मच दही। और जब भी हम मसालों में दही डालते हैं तो गैस को कर लेते हैं लो हाई फ्लेम। इससे हमारी दही फटेगी नहीं और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगी। अब यहाँ पे मैं नमक डाल लेती हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक रख सकते हैं। यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है कि आधा नमक हमने पहले भी डाला था। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद डाल लेते हैं इसमें पानी। मैं यहाँ पे दो बड़े गिलास पानी डाली हूँ। अगर दो कप हमने चावल लिए हैं तो दो कप चावल में दो गिलास पानी जाएगा। इससे बिरयानी बहुत ही खिली खिली बनती है। तो पूरे दो गिलास पानी डाल लिया है। अब डाल लेते हैं इसमें चावल। चावल डालते टाइम इस बात का ध्यान रखना है कि पहले हमें आधे चावल डालने हैं। आधा चावल डालने के बाद हम इसमें डालेंगे कुछ पुदीने के पत्ते। अगर धनिया के पत्ते हैं तो धनिया के पत्ते भी डाल सकते हैं। साथ ही डालेंगे दो तीन कटी हुई हरी मिर्च। इसके साथ ही डाल लेते हैं फ्राइड एग। तो एग को हमें चावलों के सेंटर में रखना है। आधे चावल नीचे से और आधा चावल हमें ऊपर से रखने हैं। इसके साथ ही डाल लेते हैं फ्राई की हुई प्याज।
और अब इसके ऊपर से डाल लेते हैं बचे हुए चावल। तो जितने भी चावल बचे हुए हैं वो सारे इसके ऊपर से डाल लेते हैं। अब चावल डाल लिए हैं तो बचे हुए फ्राइड प्याज भी डाल लेते हैं। इसके साथ ही साथ डाल लेते हैं पुदीने के पत्ते। अगर हरा धनिया है तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा नमक मैं और डाल रही हूँ। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है कि हमने यहाँ पे तीन बार नमक डाला है। लास्ट में डाल लेती हूँ दो बड़े चम्मच घी। घी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब सारी चीज़ें डाल ली हैं तो कुकर पे लगा देते हैं सीटी। यहाँ पे हमें बिरयानी में दो सीटी निकालनी है। दो सीटी में बिरयानी बिल्कुल रेडी हो जाएगी। दो सीटी आ गई है, गैस को ऑफ कर लेते हैं। अब कुकर को ठंडा होने का वेट करते हैं। सीटी ठंडी हो गई है तो कुकर खोल लेते हैं। और ये हमारी बिरयानी बनके बिल्कुल रेडी है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर लग रहा है, बहुत ही अच्छा कलर लग रहा है। और दोस्तों एग बिरयानी की खुशबू से मुंह से पानी टपकने लग गया है। कसम से बहुत ही गजब की खुशबू आ रही है। अब मैं ज़्यादा वेट ना करते हुए फटाफट कर लेती हूँ बिरयानी को सर्व। मैं यहाँ पे प्लेट में सर्व कर रही हूँ, आप किसी में भी सर्व कर सकते हैं। और ये हमारी खिली खिली एग बिरयानी बिल्कुल रेडी है। आप एग बिरयानी को दही के साथ, रायते के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो मैंने एग बिरयानी को दही के साथ सर्व करा है और थोड़ा सा मैंने प्याज से डेकोर करा है। तो ये हमारी एग बिरयानी बिल्कुल रेडी है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको एग बिरयानी की रेसिपी, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो एक लाइक तो बनता है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।